Hello friends, welcome to my channel. आज हम बात करेंगे कि आपकी synthetic dye होती क्या है। तो आइए स्टार्ट करते हैं कि synthetic dye को किस तरीके से बताया जाता है। This type of dye are prepared in the credit for the invention of these dye is mainly to Mister William Henry Perkin, who during his research prepare artificial color by accident and chemical accident with chemical. Particularly bitumen is used in this color. It is it was also of three type. तो इसमें यही चीज़ बताई गई है कि जो आपकी synthetic dye जो होती है ये आपकी जो केमिकल लैब है उसमें ये करी जाती है, इसमें ये तैयार करी जाती है। और जो आपकी synthetic dye जो होती है इनका आविष्कार जो किया था वो श्री विलियम हेनरी पार्किन के द्वारा इनका आविष्कार हुआ था। उन्होंने ये डाई जो है वो इन्वेंट करी थी। उन्होंने अपनी रिसर्च के दौरान उन्होंने केमिकल के साथ केमिकल के साथ उन्होंने क्या चीज़ मिलाई थी, उन्होंने आर्टिफिशियल कलर को ऐड किया था, जिसके दौरान उनकी जो है वो synthetic dye जो है उसका इन्वेंट हुई, उसकी खोज हुई थी, ठीक है। और इनके कलर में हमेशा हमें बिटमन जो है वो देखने को मिलता है। इनकी जो डाई के कलर होते हैं उसमें हमेशा हमें बिटमन मतलब जो कोल तार है वो हमें हमेशा ज़्यादातर जो है वो देखने के लिए मिलता है। और जो आपकी synthetic dye है ये तीन प्रकार की आपकी होती है, एसिड डाई, अल्कलाई डाई और तीसरी है आपकी न्यूट्रल डाई। न्यूट्रल डाई के अंदर आती है आपकी सल्फर डाई, आपकी डायरेक्ट डाई, वेट डाई और आपकी डेवलप्ड डाई, ठीक है। जो आपकी synthetic dye है वो आपके कितने पार्ट्स में डिवाइड है, ये आपकी तीन डाई में ये आपकी डिवाइड है, एसिड, अल्कलाई और आपकी न्यूट्रल डाई, ठीक है। और उसके बाद जो आपकी न्यूट्रल डाई है उसको भी इन्होंने चार पार्ट में डिवाइड किया है, डायरेक्ट, सल्फर, वेट और आपकी डेवलप्ड डाई। इसके बाद बोलते हैं कि जो आपकी synthetic dye जो होती है, ठीक है, synthetic dye जो है वो ज़्यादा चमकदार होती है आपके जो एज़ कंपेयर अगर हम करें आपकी नेचुरल डाई से, ठीक है। आपकी नेचुरल डाई में इतना ज़्यादा चमक नहीं होती जितनी ज़्यादा आपकी आर्टिफिशियल डाई में या फिर आपकी जो synthetic dye है उनमें जो है चमक होती है। चलिए स्टार्ट करते हैं कि आपकी जो एसिड डाई है, एसिड डाई होती क्या है। Acid dye colour, there are sodium and calcium salt containing carbon. जो हमारे जो एसिड डाई है इसका जो रंग है इसमें हमें कार्बन या फिर सोडियम या फिर कैल्शियम जो है ये हमें देखने को मिलते हैं। कि जो हमारी एसिड डाई होती है इसके कलर में हमें क्या चीज़ देखने के लिए मिलती है, इसमें हमें सोडियम, कैल्शियम जो है ये हमें देखने के लिए इसमें मिलते हैं।
ठीक है, इसके बाद बोला गया है दियर नेचर इज़ एसिडिक. जो हमारी एसिड डाई जो होती है इसके नेचर में कैसी होती है, ये नेचर में हमारी एसिडिक होती है। So they do not suit they do not suit cotton fabric. तो इसीलिए क्या होता है कि ये कॉटन फैब्रिक के लिए अच्छी नहीं मानी जाती। Acid dye are more comfortable with more compatible with woollen cloth. जो आपकी एसिड डाई होती है ये आपकी ज़्यादा अच्छी मानी जाती है किसके लिए, आपके जो वूलन क्लोथ होते हैं, जो आपके गर्म कपड़े होते हैं उसके लिए। क्योंकि अगर आप एसिड डाई में, अगर आप किसी भी कोई कोई भी कॉटन फैब्रिक को अगर आप एसिड डाई करोगे तो उससे क्या होगा, वो कपड़ा, वो जो आपका कॉटन का जो कपड़ा है वो बिल्कुल ख़राब हो जाता है, उसके जो फाइबर है वो डैमेज हो जाते हैं। लेकिन इसका आपके वूलन पे क्या होता है, इसका अपोजिट इफेक्ट पड़ता है। आपके वूलन के जो एसिड डाई में डालने से क्या होता है, वो और ज़्यादा फूलने लगते हैं। ठीक है, तो जो एसिड डाई है उसका आपके वूलन के जो फाइबर होते हैं, जो वूलन के जो कपड़े होते हैं, उस पर कोई भी बैड इफेक्ट नहीं पड़ता। Less on silk and does not cling on some silk at all. तो इसमें यही चीज़ बोली गई है कि कुछ जो आपके सिल्क के जो कपड़े उन पे एसिड डाई जो है वो बहुत कम चढ़ती है और कुछ ऐसे होते हैं जिस पे ये बिल्कुल भी नहीं चढ़ती। तो एसिड डाई जो है इस तरीके से अलग-अलग कपड़े पे जो है वो अपना इफ़ेक्ट डालती है। Adding sodium sulphite while dyeing them give some dyeing result. तो इसमें यही चीज़ बताई गई है कि अगर आप एसिड डाई करते समय सोडियम सल्फाइड को ऐड करोगे, अगर आप एसिड डाई करते समय इसमें कौन सा केमिकल यूज़ करोगे, सोडियम सल्फाइड को अगर आप यूज़ करते हो तो उसकी वजह से क्या होता है कि जो हम डाई कर रहे होते हैं उसका रिज़ल्ट जो है हमें वो अच्छा मिलेगा। अगर हम किस केमिकल को यूज़ करेंगे, अगर हम सोडियम सल्फाइड डाई को यूज़ करेंगे। दूसरी चीज़ इसमें ये भी बताते हैं कि जो हमारी एसिड डाई है, ठीक है, इसका यूज़ बड़ी मात्रा में किन किन पर किया जाता है। इसका यूज़ जो है वो नायलॉन पर, आपके वुलन कपड़ों पे, स्पेंडेक्स पे, एसीटेट पे, इन सब पे इसका जो यूज़ है वो किया जाता है। और दूसरी चीज़ वूल और सिल्क जो हमारे जो प्रोटीन फाइबर है होते हैं उन पर भी हम इसका इस्तेमाल कर सकते हैं। इसके बाद जो सेकंड डाई आती है वो है हमारी डायरेक्ट डाई, कि हमारी डायरेक्ट डाई जो है वो क्या होती है। डायरेक्ट डाई को जो है वो एक और नाम से जानते हैं, वो है हमारा substantive dye. Substantive direct dye के नाम से भी हम इसको बोल सकते हैं क्योंकि इसके अंदर आपको सेलुलोज फाइबर जो है वो देखने के लिए हमें मिलता है।
जिसको हम डायरेक्टली क्या करते हैं, उसको हम डायरेक्टली जो हॉट डाई बाथ होता है उसके अंदर हम इसको डाल देते हैं। बिना किसी मोर्डेंट की हेल्प से इससे हम क्या कर सकते हैं, फैब्रिक को ईजिली हम इस पर कलर कर सकते हैं। इस डाई के लिए हमें किसी भी मोर्डेंट जो होता है उसकी हमें ज़रूरत जो है वो नहीं पड़ती है। तो आइए देखते हैं कि जो हमारी डायरेक्ट डाई है वो क्या है। These are also called salt dye. जो डायरेक्ट डाई है उसको किस नाम से भी जाना जाता है, इसको आपकी सॉल्ट डाई जो है उसके नाम से भी इसको आप जानते हो, या फिर इसको आप सब्सटेंटिव जो डाई है वो उसके नाम से भी आप इसको जानते हो। इसके बाद बोला गया है कि no other chemical have to be added with this colour. इसके अंदर इस ये जो डाई है, इस डाई के साथ आप कोई भी अलग जो आपका जो केमिकल है वो आप इसके साथ यूज़ नहीं करते हो, ना ही इसके साथ आप कोई भी मोर्डेंट जो होता है वो आप यूज़ करते हो। बिना मोर्डेंट के भी आपकी ये जो डाई होती है वो ईजिली आप इसको कर सकते हो। Get easily on cotton fabric या फिर कॉटन क्लोथ। आप इस जो आपकी डायरेक्ट डाई जो होती है आप इसको कॉटन फैब्रिक पर बड़े ही आसानी से इसको कर सकते हो। Potassium bichromate and formaldehyde are added to the garment to make them a solid colour. इसमें क्या चीज़ बताई गई है कि किसी भी कपड़े पर पक्का रंग चढ़ाने के लिए हम क्या करते हैं, उसके अंदर हम पोटेशियम बाइक्रोमेट और फॉर्मेल्डिहाइड जो है इसको ऐड कर देते हैं, जिसकी वजह से क्या हो कि हमारे कपड़े पर फिनिशिंग करते समय एक सॉलिड कलर जो है वो हमें दिखाई दे। So that the colour is not affected in the sunlight, जिसकी वजह से क्या होता है कि सूर्य जो हमारे सन की जो लाइट होती है, ठीक है, सनलाइट में उस पर कोई भी बुरा प्रभाव जो है वो हमें ना दिखाई दे। तो इसके लिए हम क्या करते हैं, उस पर हम दो केमिकल यूज़ करते हैं, एक हमारा पोटेशियम बाइक्रोमेट और दूसरा है हमारा फॉर्मेल्डिहाइड। ये दो केमिकल हम यूज़ करते हैं कपड़ों पर, जिसकी वजह से क्या होता है कि हमारे कपड़ों पर कोई भी बुरा इफेक्ट नहीं पड़ता है धूप पर धूप पर। दूसरी चीज़ ये कि जो आपकी जो डायरेक्ट डाई है, ठीक है, इस डाई पे आपको कोई भी मोर्डेंट जो है उसका आपको यूज़ करने की ज़रूरत नहीं होती है। ये आप बड़ी आसानी से इसको वूल पर, सिल्क पर, नायलॉन पर हम डायरेक्टली इस डाई को जो है कर सकते हैं।
इसके बाद है हमारी नेक्स्ट डाई आपकी सल्फ़र डाई, कि आपकी सल्फ़र डाई जो है वो होती क्या है। These are also synthetic dye. जो आपकी सल्फ़र डाई है उसको क्या बताया गया है, उसको synthetic dye के नाम से भी जाना जाता है। इसको आपकी synthetic dye के अंदर ही आपकी आती है। Normally these dye these colour do not dissolve in water. जो आपकी सल्फ़र डाई होती है ये आपके पानी में जो है वो आसानी से नहीं घुलती है, ये पानी में आसानी से डिसॉल्व नहीं होती है। For this purpose it is put in a solution of sodium sulphide to dissolve it. तो इसके लिए क्या किया जाता है, इसको सबसे पहले जो आपका जो सोडियम सल्फाइड जो का जो घोल होता है उसमें इसको सबसे पहले डालते हैं, जिसकी वजह से ये क्या हो, ये जो है पानी में आसानी से घुल जाए। तो जो आपकी सल्फ़र डाई है इसको हम क्या करते हैं, हम इसको सबसे पहले जो आपका सोडियम सल्फाइड जो घोल होता है उसके अंदर इसको हम डालते हैं, जिसकी वजह से ये आपकी जो सल्फ़र डाई ये क्या हो, ये घुल जाए। इसके बाद बोला है कि it is used only for plant borne fibre. इसका जो यूज़ है वो केवल किन के लिए किया जाता है, जो आपके प्लांट बोन जो फाइबर है, ठीक है, उनके लिए इसका इस्तेमाल जो है वो किया जाता है। In order to dye other fabric, अगर हम किसी और फैब्रिक को हम क्या करें, डाई करते हैं, तो more quantity of alkali has to be used in it due to which the fabric become lighter. अगर हम इसे किसी और अन्य जो आपके रेशे जो होते हैं उन अगर हम उस पर इसका इस्तेमाल करते हैं तो उसकी वजह से क्या होता है, इसके अंदर ज़्यादा मात्रा में अल्कलाई होने की वजह से जो फैब्रिक का जो कलर है वो क्या पड़ जाता है, वो हल्का पड़ जाता है। Therefore use them only only on cotton fibre needed. तो इसका जो इस्तेमाल है वो केवल आपके जो कॉटन फैब्रिक है उन्हीं पर ही इसका इस्तेमाल किया जाना चाहिए। तो आपकी जो सल्फ़र डाई है वो इसमें यही चीज़ बोला गया है कि आपकी सल्फ़र डाई क्या है, आपकी सल्फ़र डाई एक synthetic dye में ही आती है। ये पानी में बड़ी आसानी से नहीं घुल पाती, तो इसके लिए हम इसको क्या करते हैं, हम इसको सोडियम सल्फाइड का जो घोल है उसके अंदर हम इसको मिलाते हैं, जिसकी वजह से ये आसानी से जो है ये आपकी पानी में घुल जाए। और इसका जो इस्तेमाल है वो केवल जो प्लांट बोन जो फाइबर होते हैं उसमें ही इसका इस्तेमाल किया जाता है। इसमें ज़्यादा अल्कलाई की मात्रा होने की वजह से ये जो बाकी के कॉटन के अलावा जो आपके फाइब जो आपके फैब्रिक होते हैं, अगर हम उस पर इसका इस्तेमाल करते हैं तो वो क्या करते हैं, वो आपके कपड़े को जो है वो हल्का पड़, जो आपके कपड़ा जो है वो हल्का पड़ना स्टार्ट हो जाता है, उसके जो रेशे है वो कमज़ोर होने स्टार्ट हो जाते हैं। तो इसके लिए इसका सबसे ज़्यादा जो यूज़ किया जाता है वो आपके कॉटन जो फैब्रिक होता है, ठीक है, इसका सबसे ज़्यादा इस्तेमाल आपके कॉटन फाइबर पे किया जाता है। तो जो आपकी सिंथेटिक फाइबर जो डाई सॉरी जो आपकी सल्फ़र डाई है वो आपकी क्या है, वो भी आपकी एक synthetic dye ही है।
इसके बाद है हमारी सबसे लास्ट डाई वेट डाई, ठीक है, कि वेट डाई जो है वो क्या होती है। This is also a synthetic dye. जो आपकी वेट डाई है ये भी आपकी synthetic dye में ही आती है। It is also dissolve easily in water. जो आपकी वेट डाई है ये पानी में बड़ी आसानी से क्या होता है, ये पानी में बड़ी आसानी से घुल जाती है, इजीली ये डिसॉल्व हो जाती है आपके वाटर में। And this colour should be dissolve in a solution of sodium hydrosulphide and caustic soda for best result. तो इसमें क्या चीज़ बताई गई है कि ये आपके एक अच्छे परिणाम के लिए आप क्या करते हो, आप इसमें सोडियम हाइड्रोसल्फाइड को या फिर कॉस्टिक सोडा को इस घोल में आप क्या करते हो, रंग को इसमें घोल देते हो। एक अच्छे रिजल्ट के लिए आप क्या करते हो, रंग को किस सॉल्यूशन में आप मिलाते हो, सोडियम हाइड्रोसल्फाइड में या फिर आप कॉस्टिक सोडा में आप इस जो वेट डाई है उसको मिलाते हो एक अच्छा रिजल्ट पाने के लिए। Daily wash it is advisable to dye the cloth with this colour because they are solid colour. तो इसमें क्या चीज़ बताई गई है कि जो आपके रोज़ जो धुलने वाले जो आपके फैब्रिक जो होते हैं, जो आपके गारमेंट जो होते हैं, उन पे हमेशा वेट डाई का ही इस्तेमाल किया जाता है, क्योंकि आपकी जो वेट डाई है इसके जो कलर होते हैं वो बहुत ज़्यादा पक्के होते हैं, बहुत ज़्यादा सॉलिड होते हैं, जिसकी वजह से जो आपके डेली यूज़ के जो कपड़े जो होते हैं उसमें सबसे ज़्यादा आपका वेट डाई का ही इस्तेमाल किया गया है। तो इसमें जो आपकी जो synthetic dye है उसमें आपने क्या पढ़ा, आपने उसमें एसिड डाई पढ़ा, ठीक है, उसमें आपने डायरेक्ट डाई पढ़ा, उसमें आपने सल्फर डाई पढ़ा, इसमें आपने वेट डाई पढ़ा। तो ये सारे ही आपकी किसके अंदर आती है, ये सारे ही आपके synthetic dye के अंदर आती है। आपकी synthetic dye जो है ये इनमें ज़्यादा चमक होती है आपके जो नेचुरल डाई है उनके मुकाबले। इसके बाद जो आते हैं वो है हमारी वैरायटी ऑफ डाई, कि आप कितने प्रकार से जो है वो डाई कर सकते हो, ठीक है। वो तो था हमारे डाई के टाइप कि जो हमारे डाई का टाइप है वो नेचुरल डाई होती है, दूसरी हमारी सिंथेटिक या फिर हमारी आर्टिफिशियल डाई होती है, ठीक है। अब हम बात करते हैं कि आपके डाई के वैरायटी क्या है, आप उनको कितनी अलग-अलग तरीके से आप उनको कर सकते हो। तो इसमें हमारी दो तरह की डाई होती है, एक हमारी tie and dye और दूसरी है हमारी batik डाई। तो हम सबसे पहले बात करेंगे कि आपकी tie and dye होती क्या है। In this process thread are use to prevent the dye from reaching the selected area of the fabric. आपकी इस प्रोसेस में क्या करते हैं, कपड़े के चुने गए जो एरिया होता है, जो सिलेक्टेड एरिया होता है, उसमें रंग को रंग को पहुँचने से रोकने के लिए क्या किया जाता है, उसमें धागों का उपयोग किया जाता है, आपके थ्रेड का इसमें इस्तेमाल किया जाता है, जिसकी वजह से जो जहाँ पर भी हमने हमें अपना कोई भी डिज़ाइन क्रिएट करना है वहाँ पे हम कलर ना पहुँच सके, तो उसके लिए हम क्या यूज़ करते हैं, उसके लिए हम अपना यहाँ पे जो थ्रेड होता है, जो आपका धागा होता है, वो आप यहाँ पे इस्तेमाल करते हो। The fabric is dye according to the design design to be made on the fabric कि आप इस पे फैब्रिक पर जो भी आपको डिज़ाइन बनाना है, आप उसके अनुसार क्या करते हो, फैब्रिक को बांधते हो। This is the traditional method of Rajasthan and Kathiawar. ये आपका राजस्थान का और जो काठियावाड़ है उसका ये सबसे से ज़्यादा जो ट्रेडिशनल मेथड है वो ये यहाँ पे बताया गया है कि आपके राजस्थान और जो काठियावाड़ है वहाँ पे ट्रेडिशनली कौन सी जो डाई है वो करी जाती है, वहाँ पे ट्रेडिशनली आपकी tie and dye जो है वो सबसे ज़्यादा प्रसिद्ध है। इसके बाद बोला गया है Patola fabric of Gujarat and Bandhani of Rajasthan are two famous traditional fabric which are prepared by tie and dye technique. इसमें बताया गया है कि जो हमारी गुजरात का जो पटोला फैब्रिक है और जो राजस्थान की जो बांधनी है वो दो प्रसिद्ध हमारी ट्रेडिशनली फैब्रिक है जिन्हें टाई और डाई की जो टेक्निक है उसके द्वारा इनको तैयार किया गया है। तो tie and dye यही है कि इसमें आप क्या करते हो कि आपको जो भी डिज़ाइन आपको बनाना है आप अपने फैब्रिक पे वो उस डिज़ाइन में आप कपड़े को लेते हो, ठीक है, और उसको फैब्रिक से क्या करते हो उसको बांधना स्टार्ट कर देते हो और फिर अपने फैब्रिक को आप डाई करते हो। तो इस पे जहाँ पे आपका जो थ्रेड आपने बांधा हुआ है वहाँ पे आपका जो कलर है वो नहीं पहुँच पाता, वहाँ पे आपका लाइट कलर होता है और बाकी पूरे फैब्रिक पे जो भी आपने डाई किया हुआ होता है वो आपको कलर दिखाई देता है। इस तरीके से आपका जो tie and dye का जो कलर है, ठीक है, tie and dye की जो टेक्निक है वो आप करते हो। इसके बाद है हमारी सबसे लास्ट डाई कि वेट डाई जो है वो होती क्या है। This is also a method of resist dyeing. ये भी हमारा एक मेथड है रेजिस्ट डाइंग का ही। In this method wax is use to prevent dye from reaching certain colour area. इसमें क्या होता है, हम इसमें वैक्स का इस्तेमाल करते हैं इस मेथड में। कुछ जो हमारे सिलेक्टेड एरिया होते हैं, ठीक है, वहाँ पे रंग को पहुँचने से रोकने के लिए हम क्या किसका इस्तेमाल करते हैं, उसके लिए हम यहाँ पे वैक्स का इस्तेमाल करते हैं। A mixture of bee wax and paraffin wax is applied on selected area of the fabric with the help of brushes और block as per the design. इसके लिए हम क्या करते हैं, हम जो हमारा फैब्रिक है, ठीक है, जो हमारा सिलेक्टेड एरिया है उस पर हम कलर से रोकने के लिए क्या करते हैं, हम उस पर बी वैक्स का या फिर जो हमारे पैराफिन वैक्स है उसके मिश्रण का हम इस्तेमाल करते हैं ब्रश की हेल्प से या फिर आपका जो ब्लॉक है उसकी हेल्प से। आप अपने डिज़ाइन के अनुसार इस पर क्या करते हो, आप इस पर बी वैक्स या फिर जो आपकी पैराबीन वैक्स है उसका आप इस्तेमाल करते हो किसी भी डिज़ाइन को क्रिएट करने के लिए। इसके बाद बोला गया है कि this area of the fabric are kept from getting colour when dye to give a pattern effect.
आपके पैटर्न के इफ़ेक्ट देने के लिए जब आप डाई करते हो तो आपका जो फैब्रिक है, जो सिलेक्टेड एरिया है, जहाँ पे आपने वो बी वैक्स जो है इस्तेमाल करी हुई है, वो एरिया आपका बच जाता है। And the wax is wet and removed. और जो बाकी की जो आपकी वैक्स है, आप जब उसको हटाते हो तो क्या मिलता है आपको, आपका डिज़ाइन जो आपने बनाया था वो आपको फैब्रिक पे नज़र आता है। तो इसमें batik में यही चीज़ बताई गई है कि batik में आप किस तरीके से डाई करते हो। आपको कोई भी आपका डिज़ाइन क्रिएट करना है उसके लिए आप क्या करते हो, आप सबसे पहले बी वैक्स या फिर जो आपकी पैराफिन वैक्स है उसकी हेल्प से आप ब्रश या फिर आप ब्लॉक की हेल्प से आप क्या करते हो, आप डिज़ाइन को कपड़े पे बनाते हो। और उसके बाद क्या करते हो, आप उसको सूखने के लिए छोड़ देते हो और फिर इसको आप डाई करते हो। डाई करने के बाद आप क्या करते हो, जो जहाँ पे आपने वैक्स अप्लाई करी थी उस वैक्स को आप हटाते हो। तो जब आप उसको हटाओगे तो जहाँ पे वो वैक्स लगी हुई होगी वहाँ पे आपका जो कलर है डाई का वो आपका नहीं पहुँच पाता। तो इसकी वजह से आपका क्या निकल के आता है, आपका जो डाई का जो कलर है, जो भी आपका डिज़ाइन है वो आपको जो है वो नज़र आता है। तो ये आपकी दो टेक्निक है जो आप इस्तेमाल करते हो, एक है आपकी tie and dye और दूसरी है आपकी batik. Tie and dye में क्या करते हो कि आप कोई भी डिज़ाइन क्रिएट करने के लिए पहले आप फैब्रिक को टाई करते हो और उसके बाद आप उसको डाई करते हो। लेकिन वैक्स लेकिन batik में क्या किया जाता है, batik में आप किसी भी डिज़ाइन को क्रिएट करने के लिए क्या करते हो, आप लोग सबसे पहले उसको वैक्स की हेल्प से वो डिज़ाइन जो है वो फैब्रिक पर बनाते हो, उसके बाद वो आप उसको डाई करते हो और फिर बाद में उसको सूखने के बाद, डाई करने के बाद उसको सूखने के बाद आप क्या करते हो, उस वैक्स को हटाते हो। तब जाके जो आपका जो फैब्रिक है उस पर आपको डिज़ाइन जो है वो देखने के लिए मिलता है। तो ये आपके जो दो मेथड है ये आपके सबसे ज़्यादा यूज़ करे जाते हैं आपके डाई करने के लिए, आपका tie and dye method और आपका batik method. Tie and dye method में क्या करते हो, आप फैब्रिक को टाई करते हो अपने डिज़ाइन के अकॉर्डिंग और उसके बाद उसको डाई कर देते हो। लेकिन batik में क्या करते हो, batik में आप जो भी आपको डिज़ाइन क्रिएट करना है उसको आप वैक्स की हेल्प से उसको करते हो। आपकी जो वैक्स है ये आपकी बी वैक्स हो सकती है या फिर ये आपकी पैराफिन वैक्स हो सकती है। इसके मिक्सचर से आप क्या करते हो, उसको ब्रश की हेल्प से या फिर आप उसको ब्लॉक की हेल्प से आप उसको क्या करते हो, आप उसको फैब्रिक पर बनाते हो और उसके बाद उसको डाई करते हो। और जो आपकी tie and dye जो है ये आपकी सबसे ज़्यादा जो फेमस है, जो ट्रेडिशनली ये कहाँ की है, ये आपके राजस्थान की और काठियावाड़ की ये आपकी ट्रेडिशनल मेथड है जो वहाँ पे यूज़ किया जाता है फैब्रिक को डाई करने के लिए, कलर करने के लिए। इसमें पटोला फैब्रिक जो है ये आपका गुजरात का फेमस फैब्रिक है और जो आपकी बांधनी है ये आपकी राजस्थान की फेमस फैब्रिक है। तो I hope आप लोगों को समझ में आया होगा कि आपका जो डाई है वो किस तरीके से किया जाता है। Thank you.